जी बेटा आगे हमारा जो है वह next है head to tail rule head to tail rule मैंने आपको बताया कि किस purpose के लिए use किया जाता है कि vector quantity इसको add करने के लिए हम एक method यूज़ करते हैं head to tail rule कहते हैं और यह हमार पर graphical method है यह definition जो है आप लोगं की summary में मौझूद होगी इसको summary में से आप highlight कर लिजेगा star number मुझे याद नहीं है लेकिन आप उसको reading करेंगे तो आपको automatically जो है वो पदा चाल जाएगा कि head to tail rule की definition है कोई दूसरी definition या तीसरी definition होगी ठीक है तो summary में से आपने इसको highlight करना है head to tail rule क्या होते है ग्राफिकल method used to add the vector quantities is called head to tail rule as a graphical method जो vector quantities को add करने के लिए use किया जाता है या subtract करने के लिए use किया जाता है उसको हम क्या कहते है head to tail rule कहते हैं उसके लिए ना हम यहाँ आगे method की दरफ चलते हैं कि हम कैसे वेक्टर कैसे forces को या कैसे vector quantities को add कर सकते हैं let's suppose हमारे पास जो है वो two vectors है एक वेक्टर मेरे पास ए है जिसकी direction जो है न वो इस तरफ है यह निके towards the east है एक मेरे पास ऐसे है ठीक है उसकी direction ऐसे अब direction ही हम change करें हम यहाँ पर forces को या vector quantities को जो है वो change नहीं कर सकते हैं सबसे पहला step क्या आ जाता है कि select a suitable scale हमने एक suitable scale जो है वो select करना है suitable scale में आपको पता है कि जब हम graph draw करते हैं तो उसके चुटे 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 boxes बने वी होते हैं ऐसे ठीक है boxes बने वी होते हैं इन boxes को न हम कोई सभी अपनी मर्ज़ी से नाम दे देती हैं let's suppose इसको मैं कहा देती हूं कि यह one newton का है फिर आगे यह two newton का आ जाएगा यह नहीं कि हमने कोई सभी अपनी मर्ज़ी से एक suitable scale बना लेना है second step में हमने क्या करना है कि इन दोनों में से किसी a quantum vector को हम लोग ने as a reference लेना है हम a vector को क्या कर लेते हैं as a reference जहां से हम लोग ने start करना है हम एक coordinate system बना लेते हैं coordinate system में आपको पता है कि जो horizontal lines होती है वो x axis को represent करती है और जो y axis को represent करती है a वाले vector को हम लोग draw कर लेते हैं इस तरह से जिस तरह से ये जिसकी इसकी जितनी length आ रही है उतनी ही length यहां पर बनाएंगे ठीक है x axis को पर और direction जो है वो towards the east है तो towards the east आएगा अब second vector according to head to tail rule second vector को हमने ऐसे draw करना है कि जो vector की जो tail होगी second vector की वो first vector की head के साथ क्या करने चाहिए coincide करने चाहिए अब first vector हमने यहां draw किया ठीक है second vector हमने ऐसे draw करना है कि second vector की जो tail है वो first vector के head के साथ को inside करनी चाहिए तो direction change नहीं होनी चाहिए method change नहीं होना चाहिए तो इसको हम यहां पर अगर ले आएं तो यह ऐसे बन जाएगा इस तरीके से समझे तो यहां पर हम लोग according to head to tail rule second vector की tail first vector के head के साथ अगर third vector कोई है तो third vector के tail previous vector के head के साथ को inside हो जाएगी and so on फिर जब हम resultant बनाएंगे तो resultant आपने ऐसे बनाना है कि जो resultant force होगी जो resultant vector होगा उसकी tail first vector की tail के साथ और resultant का जो head है वो last वाले vector के head के साथ जो है वो को inside कर दे तो यह हमारे पर क्या बन जाता है resultant बन जाता है और एस method को graphical method को हम क्या कहते है head to tail rule कहते है अब आप लोग ने copies के उपद just जो homework करना है like और unlike parallel forces का difference लिखना है definition और example बाकिया आप लोग ने book के पड़ी है वो highlight करना है और उसको सासत याद करना है जो example आपकी 4.1 है उसको cancel कर दें जज़ा कि लाखायर, अलाहाफेज